हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं बढ़िया होगे। मेरा नाम है ca jasmeet singh अरोड़ा। स्वागत है आप लोग का मेरे YouTube channel CA Jasmeet Singh पे। बच्चों, जैसा कि आप लोगों को प्रॉमिस किया था, फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल से हम लोग का रिवीजन सीरीज शुरू हो जाएगा और पहला टॉपिक जो मैंने आप लोग को बताया था वो था Residential Status. तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं Residential Status और इस चैप्टर के अंदर आई है मोस्ट इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट। तो बेटा पक्की बात है, may 2021 एग्जाम में कम से कम 4 नंबर का क्वेश्चन Residential Status से आने वाला है और ज्यादातर चांसेस ये हैं, ज्यादातर क्या 99% चांसेस यही हैं कि उसी अमेंडमेंट से आने वाला है। तो ये पूरा वीडियो जो है वो आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, एक भी पार्ट आपको छोड़ना नहीं है, वीडियो लास्ट तक देखना है। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले वक्त में आप लोग के लिए ढेर सारे रिवीजन वीडियोस और एमसीक्यू आने वाले हैं may 2021 और june 21 अटेम्प्ट के लिए। तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। लाइक टारगेट हम रखते हैं कम से कम 100 लाइक्स मेरे को इस वीडियो पे चाहिए और मुझे पता है आप लोग ईजिली ये 100 लाइक्स मेरे को दिलवा देंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं ये चैप्टर बिना देरी के। सबसे पहले सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि सर Residential Status डिटरमाइन क्यों किया जाता है और Residential Status और सिटीजनशिप में क्या कोई फर्क है। तो बेटा Residential Status और सिटीजनशिप में जमीन आसमान का फर्क है। सिटीजनशिप बनने के लिए, सॉरी सिटीजनशिप लेने के लिए आपके पास अलग रूल्स है और रेसिडेंट बनने के लिए आपके पास रूल्स income tax में लिखे हुए हैं। और ये जो Residential Status है वो ईयर टू ईयर बेसिस पे डिटरमिन किया जा सकता है। ऐसा हो सकता है कि आपका कोई Indian citizen as per income tax rules non resident निकले, और ऐसा भी हो सकता है कोई non citizen as per income tax rule आपका रेसिडेंट निकल कर आ जाए। सिमिलरली ऐसा भी हो सकता है कि एक असेसी एक ईयर में रेसिडेंट हो सकता है और अगले साल में वही असेसी नॉन रेसिडेंट भी बन सकता है। तो ये जो Residential Status है ये income tax के लिए डिटरमिन किया जाता है, इसे आपको सिटीजनशिप के साथ कंफ्यूज नहीं करना है। दूसरी चीज, आपका जो Residential Status है वो ईयर टू ईयर बेसिस पे डिटरमिन होता है। हर प्रीवियस ईयर के लिए आप Residential Status डिटरमिन करते हो और ये Residential Status जो है वो वेरी भी हो सकता है। ऐसा नहीं कि आपको एक बार रेसिडेंट बना दिया गया तो आप हमेशा ही रेसिडेंट रहेंगे। अब दूसरा सवाल कि सर ये Residential Status निकालते क्यों हैं? क्योंकि बेटा हमारे पास दो तरीके की इनकम होती है, एक होती है इंडियन इनकम और एक होती है फॉरेन इनकम। कौन से असेसी के हाथ में कौन सी इनकम पे टैक्स लगेगा ये उसके Residential Status पे डिटरमिन करता है। तो जैसे कि आपको पता होगा कि अगर आप ऑर्डिनरली रेसिडेंट हैं तो आप ग्लोबल इनकम पे टैक्सेस देते हो। That means आपने जो इंडियन इनकम अर्न करी है आप उस पर भी टैक्स दोगे और आपने जो फॉरेन इनकम अर्न करी है आप उस पर भी टैक्स दोगे। इसी तरीके से not ordinarily और नॉन रेसिडेंट के लिए भी हम स्कोप डिसाइड करते हैं कि आपकी टोटल इनकम का स्कोप क्या होगा, आपकी टोटल इनकम में क्या चीज आएगी क्या चीज नहीं आएगी, इसके बारे में हम डिसाइड करते हैं on the basis of residential status. तो ये तो था पूरा बैकग्राउंड Residential Status का। आइए अब स्टार्ट करते हैं Residential Status of individual से, और इसी टॉपिक पे है बेटा सॉलिड अमेंडमेंट, पूरे पूरे चांसेस हैं 4 नंबर का question residential status of individual से आने के। तो इसको बड़े ध्यान से समझिएगा, इसी में हम सबसे ज्यादा टाइम भी लगाएंगे, बाकी सब चीजें तो फुरफुर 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 होती चली जाएंगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ओल्ड लॉ पढ़ाऊंगा, अमेंडमेंट बाद में कराऊंगा, पहले ओल्ड लॉ समझ लीजिए। ओल्ड लॉ क्या कहता है। ओल्ड लॉ सेक्शन 6(1 के अंदर बेसिक कंडीशंस लिखी हुई है। अगर इंडिविजुअल दो बेसिक कंडीशन में से कोई भी एक बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई कर देता है तो उस केस में हम इंडिविजुअल को रेसिडेंट डिक्लेयर कर देते हैं, और अगर इंडिविजुअल दोनों बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करता है तो हम उसे नॉन रेसिडेंट डिक्लेयर कर देते हैं। Once the individual has been determined as resident, we have to further determine whether he is ordinarily resident or not ordinarily resident. एक बार आप रेसिडेंट बन गए तो फर्दर ये चेक किया जाएगा कि आप ऑर्डिनरली रेसिडेंट हैं कि आप not ordinarily resident हैं। इसके लिए हमारे पास दो एडिशनल कंडीशन है जो कि आपको पूरी करनी है, राइट। तो 6(1 के अंदर बेसिक कंडीशन लिखी हुई है और पहली बेसिक कंडीशन ये है कि इंडिविजुअल का स्टे रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में 182 डेज या उससे ज्यादा होना चाहिए। तो अगर आप relevant previous year, relevant previous year वो प्रीवियस ईयर जिस ईयर का इनकम आप डिटरमिन कर रहे हो, हमारे एग्जाम में previous year 2020-21 will be going to relevant previous year. तो अगर आप 2020-21 में इंडिया में 182 डेज प्रेजेंट है तो आप बेसिक कंडीशन की पहली कंडीशन सेटिस्फाई कर देते हैं, हम आपसे दूसरी कंडीशन नहीं पूछेंगे, हम आपको सीधे रेसिडेंट डिक्लेयर कर देंगे। लेकिन अगर आप पहली कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करते हैं तो हम बेसिक कंडीशन की दूसरी कंडीशन आपसे पूछेंगे और आपसे पता लगवाएंगे क्या आप रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में 60 डेज या उससे ज्यादा प्रेजेंट थे कि नहीं, और रिलेवेंट प्रीवियस ईयर के पहले 4 साल में आप 365 डेज या उससे ज्यादा प्रेजेंट थे कि नहीं। तो सेकंड कंडीशन के अंदर दो कंडीशंस लग रही हैं, एक रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में आप 60 डेज प्रेजेंट थे कि नहीं, और दूसरी रिलेवेंट प्रीवियस ईयर के पहले 4 सालों में आप 365 डेज प्रेजेंट थे कि नहीं। तो अगर रिलेवेंट प्रीवियस ईयर 20-21 है तो उसके पहले के 4 साल होंगे 19-20, 18-19, 17-18 और 16-17। अगर आप इन 4 सालों में 365 दिन इंडिया में हैं तो आप सेकंड बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई कर देंगे और आपको रेसिडेंट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और अगर आपने ये दोनों बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करी तो बेटा आप नॉन रेसिडेंट डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। अब सर ये डेज कैलकुलेट करने के लिए क्या हमें ये नेसेसरी है कि हमारा जो स्टे होना चाहिए वो कॉन्टिन्यूस होना चाहिए? मतलब जो ये 182 डेज की आपने बात करी है, जो ये 60 डेज की बात करी है, जो ये 365 डेज की बात करी है, क्या ये कॉन्टिन्यूस होने चाहिए? नहीं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। आप ब्रेक कर करके भी ये कंडीशंस को पूरा कर सकते हैं, मतलब कि आपका जो स्टे है वो कॉन्टिन्यूस नहीं होना चाहिए, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। Period of stay may not be continuous. दूसरा, सर ये डेज कैलकुलेट करने के लिए जो आपका इंडिया से डिपार्चर का डेट है और जो आपका अराइवल का डेट है, ये दोनों ही कंसीडर किए जाएंगे। तो जिस दिन आप इंडिया आए और जिस दिन आप इंडिया से गए, ये दोनों दिन इंक्लूसिव हैं, इन्हें हम कंसीडर करके चलेंगे जब हम आपके इन डेज का डिटर्मिनेशन कर रहे होंगे। तो while calculating 182 days, while calculating 60 days, while calculating 365 days, date of departure and date of arrival, they both are considered as stay in India. So this is the basic condition. अगर आपने बेसिक कंडीशन की एक कंडीशन भी सेटिस्फाई कर दी तो आप रेसिडेंट, अदरवाइज आप क्या है, नॉन रेसिडेंट। अब बात करते हैं, अब बात करते हैं एडिशनल कंडीशंस की। एडिशनल कंडीशन क्या है? हमारे पास दो एडिशनल कंडीशंस हैं। अगर दोनों एडिशनल कंडीशन आपने सेटिस्फाई कर दी तो आप ऑर्डिनरली रेसिडेंट बन जाएंगे, और एक भी एडिशनल कंडीशन अगर आपने सेटिस्फाई नहीं करी तो फिर आप नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट कहलाएंगे। पहली एडिशनल कंडीशन है कि रिलेवेंट प्रीवियस ईयर के पहले के जो 10 साल है, रिलेवेंट प्रीवियस ईयर के पहले के जो 10 साल है उनमें से किसी 2 साल में आपको रेसिडेंट होना है। रिलेवेंट प्रीवियस ईयर के पहले के जो 10 साल है उनमें से किसी भी 2 साल में आपको रेसिडेंट होना है। और रेसिडेंट आप कैसे बनते हो? जब आप बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई करते हो। इसका मतलब यह निकलता है कि रिलेवेंट प्रीवियस ईयर के पहले के जो 10 साल है उसमें से किसी भी 2 साल में अगर आपने बेसिक कंडीशन को सेटिस्फाई किया है तो आप एडिशनल कंडीशन की पहली कंडीशन सेटिस्फाई कर देंगे, that the individual must be resident in India in 2 out of 10 last years. Clear? और पिछले 7 सालों में अगर आप 730 दिन इंडिया में हैं या उससे ज्यादा इंडिया में हैं तो उस केस में भी आप एडिशनल कंडीशन की दूसरी कंडीशन को पूरा करेंगे। तो पहली कंडीशन कि आप 2 आउट ऑफ 10 प्रीसीडिंग ईयर्स में रेसिडेंट होने चाहिए और आपका जो स्टे इन इंडिया होना चाहिए in last 7 years, in last 7 years वो 730 डेज या उससे ज्यादा का होना चाहिए। अगर ये दोनों एडिशनल कंडीशन आपने सेटिस्फाई कर दी तो आप बन जाएंगे बेटा ऑर्डिनरली रेसिडेंट, अदरवाइज आप क्या बनेंगे, नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा कि हमारे पास दो बेसिक कंडीशन है और उन दो बेसिक कंडीशन में से एक भी बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई हो गई तो अपन रेसिडेंट बन जाते हैं, और हमारे पास दो एडिशनल कंडीशन है और अगर ये एडिशनल कंडीशन में हमने दोनों कंडीशंस को सेटिस्फाई कर दिया तो हम ऑर्डिनरली रेसिडेंट बन जाते हैं, अदरवाइज हम नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट कहलाते हैं। अब एक्सेप्शन है टू बेसिक कंडीशन, एक्सेप्शन है टू बेसिक कंडीशन। क्या एक्सेप्शन है सर? दो एक्सेप्शंस है। अगर आप इंडियन सिटीजन हैं और आप इंडिया छोड़ के जा रहे हैं क्योंकि आपका अब्रॉड में जॉब लग गया है, आप इंडियन सिटीजन हैं और आप इंडिया छोड़ के जा रहे हैं क्योंकि आपका अब्रॉड में जॉब लग गया है, या फिर आप इंडिया छोड़ के जा रहे हैं as a crew member of Indian ship.
ठीक है, आप इंडियन सिटीजन हैं और इंडिया छोड़ के जा रहे हैं, क्यों? क्योंकि आपका अब्रॉड में जॉब लग गया है, आपका अब्रॉड में बिजनेस सेटअप हो गया है, आप एम्प्लॉयमेंट के लिए अब्रॉड जा रहे हैं, या फिर आप इंडियन सिटीजन हैं और आप क्रू मेंबर हैं फॉरेन गोइंग इंडियन वेसल के, तो इस केस में आपके पास सेकंड बेसिक कंडीशन अवेलेबल नहीं है। रेसिडेंट बनने के लिए आपको पहला कंडीशन ही सेटिस्फाई करना पड़ेगा, that you must be in India for 182 days और मोर। अगर आप इंडिया में 182 डेज या उससे ज्यादा हैं तो ही आप रेसिडेंट बनेंगे। अगर आप इंडिया छोड़ के जा रहे हैं क्योंकि आपका अब्रॉड में जॉब लग गया है, या फिर आप क्रू मेंबर हैं फॉरेन गोइंग इंडियन शिप में, इस केस में आपके पास केवल पहली कंडीशन 182 डेज वाली ही उपलब्ध है, राइट। दूसरी कंडीशन आपके पास अवेलेबल नहीं है। दूसरा एक्सेप्शन है कि अगर आप इंडियन सिटीजन हैं या फिर आप पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन हैं और आप इंडिया आते हैं विजिट पे, तो उस केस में भी आपके पास सिर्फ पहली ही कंडीशन है। अब सवाल ये उठता है कि sir person of Indian origin कौन होता है? पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन कौन होता है? Sir person of Indian origin वो होता है जिसका खुद का जन्म, जिसके खुद का जन्म या फिर पेरेंट्स का जन्म या फिर ग्रैंड पेरेंट्स का जन्म अगर अनडिवाइडेड इंडिया में हुआ है, अनडिवाइडेड इंडिया मतलब बिफोर इंडिपेंडेंस, बिफोर इंडिपेंडेंस यानी कि आज की बात करूं तो इंडिया, पाकिस्तान या फिर बांग्लादेश। अगर असेसी के खुद का जन्म या फिर असेसी के माता पिता का जन्म या फिर असेसी के माता पिता के माता पिता का जन्म यानी कि ग्रैंड पेरेंट्स का जन्म अगर अनडिवाइडेड इंडिया में हुआ है तो असेसी को हम क्या बोलते हैं सर? असेसी को हम पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन बोलते हैं। तो अगर मेरी बात करें, मान लो मेरा जन्म अगर अनडिवाइडेड इंडिया में हुआ है तो मैं क्या बन जाऊंगा सर? मैं बन जाऊंगा पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन। मान लो मेरा जन्म आफ्टर इंडिपेंडेंस हुआ है लेकिन मेरे पेरेंट्स का जन्म बिफोर इंडिपेंडेंस अनडिवाइडेड इंडिया में हुआ है, तब भी मैं क्या बन जाऊंगा? Person of Indian origin. अब मान लो मेरा जन्म आफ्टर इंडिपेंडेंस हुआ, मेरे पेरेंट्स का जन्म आफ्टर इंडिपेंडेंस हुआ, लेकिन मेरे ग्रैंड सॉरी मेरे ग्रैंड पेरेंट्स का जन्म बिफोर इंडिपेंडेंस अनडिवाइडेड इंडिया में हुआ, तब भी मैं क्या बन जाऊंगा? Person of Indian origin. और हम तीनों जनरेशन में, तीन जनरेशन है ना ये, हम तीनों जनरेशन में कोई भी अनडिवाइडेड इंडिया में पैदा नहीं हुआ, हम तीन जनरेशन में कोई भी अनडिवाइडेड इंडिया में पैदा नहीं हुआ, तो उस केस में मैं पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन नहीं रहूंगा। तो जिसकी बात चल रही है, जिस असेसी की बात चल रही है, उसका जन्म, उसके माता पिता का जन्म या फिर उसके ग्रैंड पेरेंट्स का जन्म अगर अनडिवाइडेड इंडिया में हुआ है तो वो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है। अब एक्सेप्शन क्या कहता है कि सर अगर कोई इंडियन सिटीजन या फिर कोई person of Indian origin इंडिया आता है विजिट पे, तो उसके लिए भी सिर्फ पहली ही कंडीशन अवेलेबल है, उसके लिए भी सिर्फ पहली ही कंडीशन अवेलेबल है। दैट मींस अगर वो 182 डेज इंडिया में है तो वो रेसिडेंट है, अदरवाइज वो क्या है, नॉन रेसिडेंट है। और इसी पॉइंट पे बेटा अब आ गई है अमेंडमेंट, इसी पॉइंट पे अब आ गई है अमेंडमेंट। अब मेरी बातें बड़े ध्यान से सुनना क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है अब आपके लिए। इसी पॉइंट में आ गई है अमेंडमेंट। अब ये अमेंडमेंट क्या कह रही है? finance act 2020 ने अमेंडमेंट लाया और उसने कहा कि मान लो कोई पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है या फिर कोई इंडियन सिटीजन है, वो इंडिया में विजिट पे आया है और वो 182 डेज से कम इंडिया में है, वो 182 डेज से कम इंडिया में है, तो भी वो तो भी वो रेसिडेंट बन सकता है, तो भी वो रेसिडेंट बन सकता है, लेकिन कुछ कंडीशंस है वो पूरी करनी पड़ेंगी। finance act 2020 से पहले क्या हो रहा था कि अगर कोई इंडियन सिटीजन या फिर कोई person of Indian origin India में विजिट पे आता है और वो 182 डेज से कम के लिए आता है तो हम आउटराइटली उसको क्या बोल देते थे, नॉन रेसिडेंट। लेकिन finance act 2020 ने इसमें अमेंडमेंट किया और कहा कि इंडियन सिटीजन और पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन अगर इंडिया में विजिट के लिए आ रहा है और 182 डेज से कम अगर उसका स्टे है इंडिया में तो वो रेसिडेंट बन सकता है अगर कुछ कंडीशंस है वो सेटिस्फाई हो जाए तो। तो क्या कंडीशंस है? कह रहा है कि in case of Indian citizen और person of Indian origin visiting India where total income excluding income of foreign sources. Total income का मतलब सर, टोटल इनकम का मतलब GTI minus deduction, total income का मतलब GTI minus deduction, where total income excluding income from foreign sources, foreign sources की इनकम को छोड़ के, मतलब टोटल इनकम में से फॉरेन सोर्सेस की इनकम को हटा दो, टोटल इनकम में से फॉरेन सोर्सेस की इनकम को हटा दो, यानी कि किसकी बात चल रही है, केवल इंडियन सोर्स ऑफ इनकम की बात चल रही है। तो क्या बोला, in case of Indian citizen और person of Indian origin visiting India where total income excluding income from foreign sources but including foreign business income whose control is in India exceeds 15 lakh, exceeds 15 lakh shall be NOR, shall be NOR if his stay during relevant previous year is at least 120 days and stay during last 4 year is at least 365 days. क्या बोला उसने? कहा, उसने कहा कि भाई साहब अगर कोई इंडियन सिटीजन, अगर कोई इंडियन सिटीजन या फिर कोई person of Indian origin India में विजिट के लिए आया है तो चेक कर लो क्या उसका स्टे मोर देन और इक्वल्स टू 182 डेज है, क्या उसका स्टे इंडिया में मोर देन और इक्वल्स टू 182 डेज है। हमने कहा हां सर।
उसका स्टे इंडिया में मोर देन और इक्वल्स टू 182 डेज है, यस, तो कहता है साहब ये रेसिडेंट है, साहब ये रेसिडेंट है, प्लस अगर ये एडिशनल कंडीशन सेटिस्फाई कर देगा, अगर ये एडिशनल कंडीशन सेटिस्फाई कर देगा तो ये आरओआर बन जाएगा, और एडिशनल कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करेगा तो ये एनओआर बन जाएगा। ध्यान से सुनना मेरी बात को, अगर इंडियन सिटीजन या फिर पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन अगर इंडिया में आता है और उसका स्टे 182 डेज या उससे ज्यादा का है तो भाई साहब उस केस में वो रेसिडेंट तो है, और एडिशनल कंडीशन अगर सेटिस्फाई कर देगा तो आरओआर बन जाएगा, नहीं करेगा तो एनओआर बन जाएगा। क्लियर? अब अगर वो 182 डेज इंडिया में प्रेजेंट नहीं है, वो 182 डेज इंडिया में प्रेजेंट नहीं है, नो, तो ये चेक कर लो कि उसकी इंडियन इनकम, उसकी इंडियन इनकम क्या एक्सीड कर रही है 15 लाख को। ध्यान से देखना, इक्वल्स टू नहीं बोल रहा है, एक्सीड की बात कर रहा है। चेक कर लो क्या उसकी इंडियन इनकम एक्सीड करती है 1 लाख को। अगर आप कहते हो नहीं, 1 लाख एक्सीड नहीं करती है, सॉरी 15 लाख एक्सीड नहीं करती है, तो इस केस में आप इसे नॉन रेसिडेंट डिक्लेयर कर दो। अगर वो 182 डेज से कम इंडिया में है, अगर वो 182 डेज से कम इंडिया में है और इंडियन इनकम 15 लाख रुपए से भी कम है, तो उस केस में उसको आप नॉन रेसिडेंट डिक्लेयर कर दो। लेकिन अगर उसकी इंडियन इनकम एक्सीड करती है, अगर उसकी इंडियन इनकम एक्सीड करती है 15 लाख रुपए को, यस, उसकी इंडियन इनकम एक्सीड करती है 15 लाख रुपए को, तो चेक करो, चेक करो उसका stay in relevant previous year is more than और इक्वल्स टू 120 डेज, प्लस उसका stay in last 4 years is more than और इक्वल्स टू 365 डेज। अगर ऐसा है यस, तो आप इसे डिक्लेयर कर दो एनओआर, और अगर नहीं है तो आप इसे डिक्लेयर कर दो एनआर। ध्यान रहे कि जब वो इस रूट से आएगा, मतलब वो 182 डेज से कम है, उसकी इंडियन इनकम 15 लाख से ज्यादा है, रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में स्टे 120 दिन या उससे ज्यादा है, और पिछले 4 साल में स्टे 365 दिन या उससे ज्यादा है, तो वो सीधे क्या बनता है, एनओआर बनता है। मतलब ये जो अमेंडमेंट आई है, ये अमेंडमेंट से अगर रेसिडेंट बन रहा है तो वो नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट ही बनेगा, ऑर्डिनरली रेसिडेंट नहीं बन पाएगा। इसी को हम क्या बोल रहे हैं, अमेंडमेंट बोल रहे हैं। ये जो आया है, ये वाला जो हिस्सा है, जो येस वाला हिस्सा है, यही अमेंडमेंट है।
यही अमेंडमेंट है। ठीक है, बात समझा कि नहीं समझा मेरी? बिल्कुल सिंपल है मेरे बेटा, बिल्कुल सिंपल है। इस चार्ट को दिमाग में बसा लो। सबसे पहले जब भी इंडियन सिटीजन या फिर person of Indian origin India आए तो चेक कर लो क्या वो रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में 182 डेज या उससे ज्यादा प्रेजेंट है कि नहीं। अगर है यस तो ये ओल्ड लॉ ही लगेगा, अगर है तो ओल्ड लॉ ही लगेगा, राइट। रेसिडेंट बन गया, अब चेक करो एडिशनल कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है कि नहीं हो रही। लेकिन अगर वो 182 डेज से कम इंडिया में है तो चेक करो क्या उसका इंडियन इनकम 15 लाख रुपए से ज्यादा है, क्या उसका इंडियन इनकम 15 लाख रुपए से ज्यादा है। अगर ज्यादा है यस, तो उस केस में यह चेक करो क्या स्टे 120 दिन या उससे ज्यादा है और पिछले चार सालों में 365 दिन या उससे ज्यादा है। अगर हां तो NOR otherwise NR. I hope ये क्लियर हुआ है। अब इसी तरीके से एक अमेंडमेंट और आई है डीम्ड रेसिडेंट की, एक और अमेंडमेंट आई है डीम्ड रेसिडेंट की, और मोस्ट इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है ये डीम्ड रेसिडेंट की। यहां पर हम असेसी को डीम कर ले रहे हैं कि तुम रेसिडेंट हो, वो कोई कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर रहा 182 डेज वाली, वो कोई कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर रहा। अब वो क्या बोल रहा है, individual shall be NOR if the following conditions are satisfied. Individual shall be NOR if following conditions are satisfied. Individual is Indian citizen, total income excluding income from foreign sources but including foreign business income whose control is in India exceeds 15 lakh. Such person is not paying tax in any country due to his domicile, residence or similar nature. और क्या बनाएंगे? NOR बनाएंगे। अब वो क्या बोल रहा है ध्यान से देखना, सेक्शन 6(1A, सेक्शन 6(1A ये किसकी बात करता है सर? ये बात करता है डीम्ड रेसिडेंट की। किसकी बात कर रहा है बच्चों? सर ये बात कर रहा है डीम्ड रेसिडेंट की। अब ये डीम्ड रेसिडेंट कौन होता है? ये डीम्ड रेसिडेंट कौन होता है? पहली चीज नॉट सेटिस्फाइंग बेसिक कंडीशन, पहली चीज नॉट सेटिस्फाइंग बेसिक कंडीशन। अगर ये बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा होता तो सिक्स वन ए की हमें जरूरत ना पड़ती। अगर ये बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर रहा है तभी हमें सिक्स वन ए की जरूरत पड़ रही है। अब ये क्या कहता है? ये कहता है कि individual shall be NOR, individual shall be NOR. कब एनओआर बनेगा सर? इंडिविजुअल एनओआर बनेगा अगर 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 उसकी इंडियन इनकम एक्सीड करती है पंद्रह लाख रुपए को, इंडियन इनकम एक्सीड करती है पंद्रह लाख रुपए को, और ये किसी भी कंट्री में टैक्स नहीं दे रहा है।
not paying tax anywhere in the world. दुनिया के किसी भी कोने में ये टैक्स नहीं दे रहा है। और क्यों नहीं दे रहा है? ड्यू टू हिज डोमिसाइल और रेसिडेंस और सिमिलर नेचर। मतलब इसने अपना स्टे इस तरीके से प्लान किया है कि ये किसी भी कंट्री में, कि ये किसी भी कंट्री में रेसिडेंट नहीं बन पाता है, ये किसी भी कंट्री में रेसिडेंट नहीं बन पाता है। इस तरीके से इसने अपना स्टे प्लान किया है। ये लिमिटेड नंबर ऑफ डेज के लिए हर कंट्री में रहता है ताकि ये कहीं का भी रेसिडेंट ना बन पाए और इसे कहीं पर भी टैक्स ना देना पड़े ड्यू टू हिज डोमिसाइल और रेसिडेंस। तो ऐसे केस में इंडियन गवर्नमेंट ने इनके लिए जुगाड़ निकाला और इनको कह दिया कि बाबू आप क्या हो, आप क्या हो, आप एनओआर हो। Individual shall be NOR if following conditions are satisfied. तीन कंडीशन सेटिस्फाई करनी है, तीन कंडीशन आपको सेटिस्फाई करनी है। पहली कंडीशन है कि आपकी जो इंडियन इनकम होनी चाहिए वो 15 लाख रुपए से ज्यादा होनी चाहिए। आप किसी भी कंट्री में टैक्स नहीं दे रहे हैं बिकॉज ऑफ योर डोमिसाइल, और अगर ऐसा हो रहा है आप किसी भी कंट्री में टैक्स नहीं दे रहे हैं बिकॉज ऑफ योर डोमिसाइल और रेसिडेंस, अगर ये तीनों कंडीशन आपने पूरी कर दी, ये तीनों कंडीशन अगर आपने पूरी कर दी तो आपको income tax डिपार्टमेंट क्या डिक्लेयर कर देगा बेटा, आपको income tax department NOR declare कर देगा। हमेशा ध्यान रखना, पहले हम बेसिक कंडीशन ही लगाने की कोशिश करेंगे। अगर आप बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर रहे होगे तभी आप डीम्ड रेसिडेंट की कैटेगरी में फॉल करोगे। अगर आप बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर रहे होगे तभी आप डीम्ड रेसिडेंट की कैटेगरी में फॉल करोगे। एक बारी वीडियो को यहां पर पॉज करके दोबारा से एक बारी सुन लो पूरा इंडिविजुअल का, खासकर ये जो मैंने अमेंडमेंट्स यहां से पढ़ाई हैं ये आप लोग के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पॉज करके एक बारी दोबारा से इसको रिपीट में सुन लीजिए, आपको पूरी मेरी बात समझ में आ जाएगी। एक एक चीज मैंने टेकअप करी हुई है। अब हम बात करते हैं बाकी हमारे जो असेसीज हैं उनके residential status की। अगर हम बात करें पार्टनरशिप फर्म की, बीओआई की और एओपी की, अगर हम बात करें पार्टनरशिप फर्म की, बीओआई और एओपी की, ये रेसिडेंट होते हैं अगर इनका कंट्रोल और मैनेजमेंट होली या फिर पार्टली इंडिया में है। अदरवाइज ये क्या हो जाएंगे, अदरवाइज ये लोग हो जाएंगे एनआर। ये अदरवाइज हो गया है, इसको ठीक कर लीजिएगा, दिस इज अदरवाइज।
अदरवाइज ये लोग क्या हो जाएंगे, अदरवाइज ये लोग हो जाएंगे नॉन रेसिडेंट। बात समझा? कंट्रोल एंड मैनेजमेंट से हमारा मतलब क्या है सर? कंट्रोल एंड मैनेजमेंट से हमारा मतलब है कि आपके जो की डिसीजंस है, आपके जो की डिसीजंस है, मतलब जो मैनेजीरियल लेवल के जो डिसीजंस है, अगर वो होली या फिर पार्टली इंडिया में लिए जाते हैं। अब होली और पार्टली का मतलब क्या है? बच्चे पार्टली को कई बार कंफ्यूज कर देते हैं हाफ, 50-50, ऐसा नहीं है। पार्टली का मतलब इवन वन परसेंट, इवन 1% अगर कंट्रोल इंडिया में है, इवन 1% अगर कंट्रोल इंडिया में है, तो उस केस में पार्टनरशिप फर्म, बीओआई और एओपी क्या हो जाएगी, रेसिडेंट हो जाएगी। और अगर 100% control and management, 100% control and management outside India है, तो उस केस में ये क्या हो जाएगी, नॉन रेसिडेंट हो जाएगी। क्लियर? अब बात करते हैं कंपनी की। कंपनी के केस में दो कंपनी हो सकती है, इंडियन कंपनी हो सकती है, फॉरेन कंपनी हो सकती है। इंडियन कंपनी जो होती है वो ऑलवेज रेसिडेंट होती है, और जो फॉरेन कंपनी होती है उसका हम चेक करते हैं प्लेस ऑफ इफेक्टिव मैनेजमेंट। अगर place of effective management India में है तो वो रेसिडेंट है, अदरवाइज वो नॉन रेसिडेंट है। Again place of effective management से हमारा क्या मतलब है sir? Place of effective management से हमारा मतलब है कि आपके जो की डिसीजंस हैं, मैनेजीरियल डिसीजंस हैं, जो आपके मैनेजीरियल लेवल के डिसीजंस हैं वो कहां से होते हैं। अगर मैनेजीरियल लेवल के डिसीजंस की मेजॉरिटी, मेजॉरिटी इंडिया में है, मेजॉरिटी इंडिया में है, तो हम लोग ये बोलेंगे कि इसका पोयम भी कहां है, इसका पोयम भी इंडिया में है। पोयम मतलब प्लेस ऑफ इफेक्टिव मैनेजमेंट। तो अगर फॉरेन कंपनी का place of effective management India में है, प्लेस ऑफ इफेक्टिव मैनेजमेंट के अंदर डे टू डे डिसीजंस नहीं आते हैं, मैनेजीरियल डिसीजंस आते हैं। अगर मैनेजीरियल डिसीजंस मेजॉरिटी इंडिया में है तो हम ये बोलेंगे कि पोयम इंडिया में है, और अगर पोयम इंडिया में है तो फॉरेन कंपनी जो है वो रेसिडेंट है, अदरवाइज नॉन रेसिडेंट है। सिंपल सा फंडा है। पार्टनरशिप फर्म, एओपी और बीओआई में हम लोग क्या चेक कर रहे हैं? Control and management. Control and management अगर होली और पार्टली इंडिया में है तो वो रेसिडेंट हो जाएगा। कंट्रोल एंड मैनेजमेंट से हमारा मतलब डे टू डे डिसीजन से नहीं है, हमारा मतलब की डिसीजन से है, मतलब कि मैनेजीरियल लेवल के डिसीजन से है। अगर वो आपका होली और पार्टली इंडिया में है, even 1% control is in India, तो वो आपका रेसिडेंट बना देगी फर्म को। लेकिन अगर 100% आउटसाइड इंडिया है तो नॉन रेसिडेंट हो जाएगी। Same goes here, Indian company है, इंडियन कंपनी के केस में आपको कुछ भी चेक नहीं करना है। अगर कोई कंपनी इंडियन एक्ट में रजिस्टर है, इंडियन कंपनीज एक्ट में रजिस्टर है, तो वो कंपनी हमेशा इंडिया में रेसिडेंट होती है, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि उसका कंट्रोल इंडिया के बाहर है कि इंडिया में है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन अगर फॉरेन कंपनी है हमारे पास तो फॉरेन कंपनी के लिए हम लोग पोयम चेक करेंगे, और अगर पोयम इंडिया में है तो उस केस में फॉरेन कंपनी रेसिडेंट है, अदरवाइज नॉन रेसिडेंट है। पोयम से हमारा मतलब क्या है? मैनेजीरियल डिसीजन से है। मैनेजीरियल डिसीजन से हमारा क्या मतलब है कि मेजॉरिटी ऑफ द डिसीजंस जो है वो इंडिया में होने चाहिए। अगर मेजॉरिटी ऑफ डिसीजंस इंडिया में है तो पोयम इंडिया में है, अदरवाइज पोयम इंडिया में नहीं है। Residential status of HUF, Residential status of HUF, Hindu undivided family. Again अगर हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का कंट्रोल एंड मैनेजमेंट इंडिया में है, होली या फिर पार्टली, अगर हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का कंट्रोल एंड मैनेजमेंट इंडिया में है, होली या फिर पार्टली, तो एचयूएफ क्या हो जाती है? रेसिडेंट। अदरवाइज क्या हो जाती है? नॉन रेसिडेंट। तो एचयूएफ को कंट्रोल एंड मैनेज कौन करता है? सर एचयूएफ को कंट्रोल एंड मैनेज करता करता है। तो अगर करता करता होली या फिर पार्टली मैनेजेरियल डिसीजंस इंडिया से लेता है, करता अगर होली या फिर पार्टली मैनेजेरियल डिसीजंस इंडिया से लेता है, तो हम ये मान के चलेंगे कि कंट्रोल एंड मैनेजमेंट इंडिया में है और एचयूएफ क्या है? रेसिडेंट है। और अगर करता सारे के सारे डिसीजंस इंडिया के बाहर से लेता है तो हम ये मान के चलेंगे कि कंट्रोल एंड मैनेजमेंट इंडिया के बाहर है और इसे हम लोग क्या डिक्लेयर कर देंगे? इसे हम लोग डिक्लेयर कर देंगे नॉन रेसिडेंट। एक बारी एचयूएफ रेसिडेंट बनती है तो फर्दर एचयूएफ ऑर्डिनरली या फिर नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट की कैटेगरी में फॉल करती है। एचयूएफ ऑर्डिनरली रेसिडेंट बनेगी कि नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट बनेगी, ये कर्ता पे डिपेंड करता है। अगर हमारा कर्ता ये वाली एडिशनल कंडीशंस को सेटिस्फाई कर देता है, 2 आउट ऑफ 10 प्रीसीडिंग ईयर्स में वो रेसिडेंट है और लास्ट 7 ईयर्स में वो 730 डेज इंडिया में प्रेजेंट है, कर्ता अगर पिछले 10 साल में से 2 साल में रेसिडेंट है और पिछले 7 सालों में वो इंडिया में कम से कम 730 दिन उपलब्ध है, तो एचयूएफ क्या हो जाएगी? एचयूएफ बन जाएगी ऑर्डिनरली रेसिडेंट। मतलब एचयूएफ रेसिडेंट बनेगी कि नहीं बनेगी ये डिपेंड करता है कंट्रोल एंड मैनेजमेंट पे, लेकिन ऑर्डिनरली रेसिडेंट बनेगी कि नहीं बनेगी ये डिपेंड करता है कर्ता के ऊपर। अगर कर्ता पिछले 10 सालों में से 2 साल में रेसिडेंट है और पिछले 7 सालों में 730 दिन इंडिया में उपलब्ध है, तो उस केस में आपका जो एचयूएफ है वो क्या हो जाएगा सर? वो हो जाएगा ऑर्डिनरली रेसिडेंट, अदरवाइज हो जाएगा नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट। तो ये हमने first part of the chapter complete कर लिया है, Residential Status हमको अच्छे से समझ में आ गया है। अब हम बात करते हैं स्कोप ऑफ टोटल इनकम की, और स्कोप ऑफ टोटल इनकम समझने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि इनकम दो प्रकार की होती है, एक होती है इंडियन और एक होती है फॉरेन। इंडियन इनकम और फॉरेन इनकम को क्लासीफाई कैसे किया गया है सर? इनको क्लासीफाई किया गया है on the basis of accrual and on the basis of receipt. दो कॉन्सेप्ट्स लगाए गए हैं, एक्रूअल और रिसीप्ट। अगर एक्रूअल और रिसीट दोनों इंडिया में है, अगर एक्रूअल और रिसीट दोनों इंडिया में है तो ये इंडियन इनकम है, या फिर एक्रूअल और रिसीट इन दोनों में से कोई भी एक चीज इंडिया में है तो भी ये इंडियन इनकम है। और जब एक्रूअल और रिसीट दोनों इंडिया के बाहर होंगे तो उस केस में ये क्या बन जाएगी? Foreign income. एक्रूअल का मतलब इनकम ने जन्म कहां लिया, रिसीट का मतलब इनकम रिसीव कहां हुई। और जब हम रिसीट की बात करते हैं तो यहां पर हम लोग फर्स्ट रिसीट की बात करते हैं। फर्स्ट रिसीट मतलब कि पहली बार ये कहां पर रिसीव हुई।
सब्सिक्वेंटली अगर पैसा रेमिट कर दिया जाता है इंडिया में तो वो आपकी सेकंड रिसीट होती है। हमें लेना है पहली बार पैसा कहां पर रिसीव हुआ है। तो अगर एक्रू अराइज और रिसीट में से कोई भी एक चीज इंडिया में हो गई, एक्रू अराइज और रिसीट में से कोई भी एक चीज इंडिया में हो गई तो वो आपकी इंडियन इनकम हो जाएगी, और अगर दोनों चीजें इंडिया के बाहर है तो वो फॉरेन इनकम हो जाएगी। तो जब आपको इनकम मिले तो उस इनकम को एनालाइज करिएगा कि इनकम अर्न कहां पर हुई है, मतलब एक्रू अराइज कहां पर हुई है, और दूसरा कि इनकम रिसीव कहां पर हुई है। अगर इन दोनों चीजों में से कोई भी एक चीज इंडिया में है तो ये आपकी इंडियन इनकम है, अदरवाइज ये क्या है, आपकी फॉरेन इनकम है। तो अगर एक्रू अराइज इंडिया में हुआ, रिसीव इंडिया में हुआ तो इंडियन इनकम, एक्रू अराइज इंडिया में हुआ, रिसीव इंडिया के बाहर हुआ, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि एक्रू अराइज इंडिया में हो चुका है, ये इंडियन इनकम बन जाएगी। एक्रू अराइज इंडिया के बाहर हुआ लेकिन इनकम इंडिया में रिसीव हो गई तो फिर से ये इंडियन इनकम हो जाएगी। तो इन दो चीजों में से, इन दो चीजों में से अगर एक भी चीज इंडिया में है, अगर एक्रू अराइज इंडिया में है तो भी इंडियन इनकम, रिसीव इंडिया में है तो भी इंडियन इनकम। लेकिन अगर एक्रू अराइज इंडिया के बाहर हो, एक्रू अराइज इंडिया के बाहर हो और रिसीव भी इंडिया के बाहर हो तो फिर ये क्या बन जाएगी, फॉरेन इनकम। तो इनकम को दो कैटेगरी में क्लासिफाई किया जाएगा, इंडियन और फॉरेन। क्लासिफाई करने के लिए एक्रू अराइज और रिसीट का कॉन्सेप्ट देखा जाएगा। अगर दोनों में से कोई भी एक चीज इंडिया में हो रही है तो इंडियन इनकम है, और दोनों चीजें अगर इंडिया के बाहर हो रही है तो उस केस में ये आपकी फॉरेन इनकम है। ठीक है, अब हमें यह देखना है कि कौन से व्यक्ति के हाथ में कौन सी इनकम टैक्सेबल होगी, कौन से व्यक्ति के हाथ में कौन सी इनकम टैक्सेबल होगी। अगर आप ऑर्डिनरली रेसिडेंट हैं तो आप इंडियन इनकम पे भी टैक्स देंगे और फॉरेन इनकम पे भी टैक्स देंगे। अगर आप ऑर्डिनरली रेसिडेंट हैं तो इंडियन इनकम भी टैक्सेबल है और फॉरेन इनकम भी आपके हाथ में टैक्सेबल है। अगर आप नॉन रेसिडेंट हैं, अगर आप नॉन रेसिडेंट हैं तो आपके हाथ में केवल इंडियन इनकम टैक्सेबल होगी और आपके हाथ में फॉरेन इनकम जो है वो टैक्सेबल नहीं होगी। अगर आप नॉन रेसिडेंट हैं तो इंडियन इनकम तो टैक्सेबल होगी और फॉरेन इनकम जो होगी वो आपकी टैक्सेबल नहीं होगी। और अगर आप नॉट ऑर्डिनरली रेसिडेंट हैं तो इंडियन इनकम आपके हाथ में टैक्सेबल होगी, फॉरेन इनकम आपके हाथ में टैक्सेबल नहीं होगी। लेकिन दो तरीके की फॉरेन इनकम आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएंगी। एक वो फॉरेन इनकम जो बिजनेस इनकम है जिसका कंट्रोल इंडिया में है, और दूसरी वो प्रोफेशन की इनकम जिसका सेटअप इंडिया में है। ध्यान से सुन लीजिएगा मेरी बात को। आपके हाथ में दो तरीके की फॉरेन इनकम टैक्सेबल होंगी अगर आप एनओआर हैं तो। आपके हाथ में दो तरीके की फॉरेन इनकम टैक्सेबल होंगी अगर आप एनओआर हैं तो। पहला फॉरेन बिजनेस इनकम जिसका कंट्रोल इंडिया में है, फॉरेन प्रोफेशनल इनकम क्योंकि प्रोफेशन का सेटअप इंडिया में है। इन दो फॉरेन इनकम के अलावा तीसरी कोई भी फॉरेन इनकम आपके हाथ में टैक्सेबल नहीं होगी अगर आप एनओआर हैं तो। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, क्रक्स देने जा रहा हूं। अगर आपने इंडियन इनकम अर्न करी है तो आपका residential status मैटर नहीं करता, इंडियन इनकम सभी के हाथ में टैक्सेबल होती है।
अगर आपने फॉरेन इनकम अर्न करी है और आप ऑर्डिनरली रेसिडेंट हैं तो ये आपके हाथ में टैक्सेबल होगी, और आप नॉन रेसिडेंट हैं तो फॉरेन इनकम आपके हाथ में टैक्सेबल नहीं होगी। अगर आप एनओआर हैं तो केवल दो तरीके की फॉरेन इनकम आपके हाथ में टैक्सेबल होंगी, एक बिजनेस इनकम जिसका कंट्रोल इंडिया में है, दूसरी प्रोफेशन की इनकम क्योंकि आपका प्रोफेशन इंडिया में सेटअप है, राइट। इसके अलावा और कोई फॉरेन इनकम इनके हाथ में टैक्सेबल नहीं होने वाली है। I hope यहां तक आप लोगों को मेरी बातें समझ में आई हैं, आपने एंजॉय किया है। तो भाई साहब अगर आप यहां तक आ गए हैं मतलब कि आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है, तो कृपा करके एक लाइक जरा ठोक दीजिएगा, क्योंकि लाइक मिलेगा तो मोटिवेशन आएगा। अभी आपका शुरू हुआ है और कितने सारे चैप्टर्स मेरे को रिवाइज करवाने हैं, राइट। तो जब तक ये लाइक नहीं ठोकोगे ना तब तक रिवीजन कराने में मजा नहीं आएगा। थोड़ा सा मोटिवेशन दो, लाइक ठोक दो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दो, और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर दो। क्लियर है? चलिए बच्चों अब बात करते हैं सेक्शन नंबर 9 की, income deemed to accrue or arise in India. Most important है ये चीज, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये चीज, ध्यान रखिएगा। Income deemed to accrue or arise in India. अब डीम्ड टू एक्रू और अराइज इन इंडिया का मतलब क्या हो गया कि भाई साहब अगर आपने ये इनकम अर्न करी है तो इसके ऊपर हर एक असेसी टैक्स देगा, क्योंकि ये इनकम डीम हो गई है एक्रू अराइज इन इंडिया। और डीम्ड टू एक्रू और अराइज इन इंडिया का मतलब क्या हो गया कि साहब ये आपकी इंडियन इनकम हो गई, साहब ये आपकी कौन सी इनकम हो गई, साहब ये आपकी इंडियन इनकम हो गई, और इंडियन इनकम के ऊपर हर एक असेसी टैक्स देता है। सबसे पहला आता है any income, any income accruing, any income accruing or arising to an assessee in any place outside India whether directly or indirectly. तो आपको इनकम मिल इंडिया के बाहर रही है, आपको इनकम मिल इंडिया के बाहर रही है, जनरेट भी इंडिया के बाहर हो रही है, लेकिन क्यों हो रही है? क्योंकि उसका बिजनेस कनेक्शन इंडिया में है। तो अगर income outside India accrue arise हो रही है लेकिन उसका बिजनेस कनेक्शन इंडिया के साथ है, वो इंडिया से जुड़ी हुई इनकम है, तो भले वो एक्रू अराइज बाहर हो रही है, हम उसे ये मान के चलेंगे कि वो इंडिया में एक्रू अराइज हुई है। आपको इंडिया के बाहर कोई इनकम मिली है क्योंकि सर उसका प्रॉपर्टी इंडिया में है, राइट। मान लीजिए आपके पास कोई कॉपीराइट है, आपके पास कोई कॉपीराइट है जो आपने इंडिया में ले रखा है और उस कॉपीराइट को आपने टेम्पररी ट्रांसफर किया है इंडिया के बाहर, आपने उस कॉपीराइट को टेम्पररी ट्रांसफर किया है इंडिया के बाहर और उससे आपको मिल रही है रॉयल्टी। तो भले ये रॉयल्टी एक्रू अराइज इंडिया के बाहर हो रही है, लेकिन ये क्यों अराइज हो रही है? क्योंकि इससे रिलेटेड प्रॉपर्टी असेट कहां पर है, वो कॉपीराइट इंडिया में रजिस्टर्ड है।
किसी भी असेट से या फिर source of income in India, तो भले इनकम इंडिया के बाहर आपको मिली है लेकिन उस इनकम का सोर्स जो है वो इंडिया में है। कोई भी इनकम अगर आपको इंडिया के बाहर हुई है, ऐसी कैपिटल असेट को ट्रांसफर करके जो कि इंडिया में है, then also the income will be said to be accrue arise in India. तो अगर आपको इनकम इंडिया के बाहर मिल रही है लेकिन उस इनकम का बिजनेस कनेक्शन इंडिया में है, उस इनकम की प्रॉपर्टी इंडिया में है, उस इनकम की असेट इंडिया में है, या फिर इंडिया में कैपिटल असेट को बेच के आपको इनकम हुआ है लेकिन वो इनकम इंडिया के बाहर हुआ है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, सरकार उसे डीम्ड टू एक्रू अराइज मानेगी इंडिया के अंदर और आपको इंडिया में उस पर टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप इंडिया में माल खरीदते हैं केवल एक्सपोर्ट करने के लिए, तो इसे हम बिजनेस कनेक्शन नहीं बोलेंगे। मतलब आपने इंडिया से मटेरियल खरीदा और उसे एक्सपोर्ट कर दिया। आप रहते कहां हो? यूएसए में। आप यूएसए में रहते हो, इंडिया से माल खरीदते हो और आप उसे दुबई एक्सपोर्ट कर देते हो, तो इधर हम इसे बिजनेस कनेक्शन इंडिया में नहीं मानेंगे, मतलब deemed to accrue arise in India का कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा। अगर आप इंडिया से केवल न्यूज कलेक्ट करते हो और अपने मैगजीन्स में, न्यूज़पेपर में, न्यूज चैनल में उस न्यूज को ब्रॉडकास्ट करते हो, तो उस कलेक्शन ऑफ न्यूज को हम बिजनेस कनेक्शन इन इंडिया नहीं मानेंगे। अगर आप इंडिया में फिल्म शूट कर रहे हो by the foreign citizens, India में केवल फिल्म शूट हो रही है बाय द फॉरेन सिटीजन्स, उसे भी हम बिजनेस कनेक्शन इन इंडिया नहीं मानेंगे। लेकिन अगर वो मूवी इंडिया में क्या करी जाती है, रिलीज करी जाती है, इंडिया में उसका पब्लिकेशन होता है, उसका क्या बोलते हैं हम लोग, एग्जीबिशन होता है, तो उस केस में फिर वो इनकम इंडियन इनकम माना जाएगा। ध्यान से मेरी बात, अगर आपने परचेस किया है एक्सपोर्ट के लिए तो यहां पर deem to accrue arise in India का कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा। अगर आपने न्यूज कलेक्शन किया है इंडिया में, डीम टू एक्रू अराइज का कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा। अगर आप इंडियन में शूटिंग कर रहे हो बाय द फॉरेन सिटीजन्स, विदेशी लोग आके अगर इंडिया में शूटिंग कर रहे हैं और वो मूवी इंडिया में नहीं दिखाई जाएगी, वो मूवी इंडिया के बाहर ही दिखाई जाएगी, तो उस केस में बिजनेस कनेक्शन इंडिया में नहीं है। इन तीनों सोर्सेज से कमाई हुई इनकम को आप फॉरेन इनकम ही बोलेंगे। इन तीनों सोर्सेज से कमाई हुई इनकम को आप फॉरेन इनकम ही बोलेंगे। ये deemed to accrue arise in India नहीं रहेंगी। Income which fall under the head salaries deemed to accrue arise in India if it is earned in India. Salary payable for services in India would be treated earned in India. तो आपने इंडिया में सेवाएं दी, सर्विसेज आपने इंडिया में दी, लेकिन आपको तनख्वाह इंडिया के बाहर मिली, तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो इनकम इंडियन इनकम ही मानी जाएगी क्योंकि आपने सर्विसेज इंडिया में दी है। फॉर एग्जांपल मिस्टर एक्स हैं, वो एक्स लिमिटेड में काम करते थे, उन्होंने एक्स लिमिटेड में 40 साल काम किया, 40 साल काम करने के बाद वो रिटायर हुए, रिटायर होने के बाद लंदन अपने बेटे के पास शिफ्ट हो गए। अब एक्स लिमिटेड उनको पेंशन देती है उनके लंदन के बैंक अकाउंट में, तो ये जो पेंशन आपको मिल रही है ये पेंशन सैलरी इनकम है। और ये पेंशन आपको क्यों मिल रही है? क्योंकि आपने इंडिया में एक्स लिमिटेड को सर्विसेज प्रोवाइड करी थी। तो भले आज आपको ये पेंशन लंदन में रिसीव हो रही है, इसे हम deem to accrue arise in India मानेंगे क्योंकि ये पेंशन उस पीरियड को रिलेट करती है जिस पीरियड की सर्विसेज आपने इंडिया में दी है। इसके बाद अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया किसी इंडियन सिटीजन को सैलरी दे रही है आउटसाइड इंडिया, अगर कोई government of India Indian citizen को सैलरी दे रही है outside India for the services rendered by the Indian citizen to the government outside India, then it will be termed as Indian income, it will deemed to accrue arise in India. मान लीजिए मिस्टर एक्स है, वो इंडियन एम्बेसी में काम करते हैं ऑस्ट्रेलिया में, और उस मिस्टर एक्स को सैलरी देती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो मिस्टर एक्स क्या कर रहे हैं, mister X government of India को सर्विसेज रेंडर कर रहे हैं ऑस्ट्रेलिया में, और government of India mister X को सैलरी दे रही है। ये सैलरी मिस्टर एक्स के लिए deemed to accrue arise in India होगी, यानी कि इसके ऊपर उन्हें इंडिया में टैक्स देना पड़ेगा। अब यहां पर परक्यूजिट और अलाउंसेस पे एग्जेम्पशन है, यानी कि अगर government of India mister X को कोई परक्यूजिट दे रही है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अगर मिस्टर एक्स को कोई अलाउंसेस दे रही है, तो परक्यूजिट और अलाउंसेस जो है मेरे बेटा वो एग्जेम्प्ट रहेंगे, उस पर टैक्स नहीं लगेगा, यानी कि कुल मिला के केवल बेसिक सैलरी पे ही टैक्स लगने वाला है। इसके बाद आता है कि अगर इंटरेस्ट ऑन लोन पे किया जा रहा है और लोन का यूटिलाइजेशन इंडिया में हुआ है, रॉयल्टी का पेमेंट किया जा रहा है लेकिन नॉलेज जो है वो इंडिया में यूटिलाइज हुई है, टेक्निकल सर्विसेज की फीस दी जा रही है क्योंकि टेक्निकल सर्विसेज इंडिया में प्रोवाइड करी गई हैं, तो अगर आपने लोन रेज किया है और लोन को इंडिया में यूटिलाइज कर दिया है और आप उस लोन का इंटरेस्ट दे रहे हो तो रिसिपिएंट के हाथ में वो इंटरेस्ट इंडियन इनकम है। अगर आपने किसी से आईपीआर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट लिया है, उस आईपीआर को आपने इंडिया में यूज किया है और उस आईपीआर के बदले में आप रॉयल्टी दे रहे हो तो वो रॉयल्टी रिसिपिएंट के हाथ में इंडियन इनकम है। अगर आपने किसी से टेक्निकल सर्विसेज ली है इंडिया में और उन टेक्निकल सर्विसेज के लिए आप टेक्निकल फीस दे रहे हो तो वो टेक्निकल फीस रिसिपिएंट के हाथ में मेरे बेटा क्या है, इंडियन इनकम है। अगर interest, royalty, fees for technical services government of India देगी तो रिसिपिएंट के हाथ में ये हमेशा इंडियन इनकम ही होगी, irrespective of the fact government of India ने लोन को कहां यूटिलाइज किया है, आईपीआर को कहां यूटिलाइज किया है, टेक्निकल सर्विसेज को कहां यूटिलाइज किया है। अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लोन का इंटरेस्ट दिया है, रॉयल्टी दी है आईपीआर के लिए और टेक्निकल सर्विसेज के लिए फीस दी है, तो वो रिसिपिएंट के हाथ में ऑलवेज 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 होती है इंडियन इनकम। तो बेटा यहां पर हमारा ये चैप्टर का रिवीजन हो गया है complete. We have took almost 40 minutes and completed the entire chapter along with amendment. I hope you have enjoyed the session. If yes, then do like the channel, do subscribe the channel, do like the video and share the videos with your friend. Okay, bye bye. मिलते हैं अब आप लोगों से शाम को एमसीक्यू के सेशन पे। अच्छे से रिवाइज करके आ जाना। चलो बाय बाय।